तो हाई गैज आपका स्वागत है मेरी सेनिमे चैनल पर तो आज मैं बताने जाना हो कि चारीजार और म्यूट्यो के दो मेगा एवलूशन क्यों होते हैं तो वीडियो स्टार्ट करने से पहला जो लोग इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो जिससे कि आपको मेरे हर ने वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते हैं और हाँ वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दो और नहीं अच्छा लगे तो आप डिस्लाइक भी कर सकते हो तो वीडियो सुरू करते हैं तो आप सबी को पता होगा कि चारीज़र और मिड्यो के दो मेगा एवलूर्शन है Charger X, Charger Y और Mewtwo X और Mewtwo Y पहले बात करते हैं Mewtwo की जैसे कि आप लोगों को पता है कि Mewtwo Artificial Pokemon है जिसको Mr. Foozie ने बनाया है तो फिर इसका Mega Evolution कहा से है तो जाहिर सी बात है जिन्होंने Mewtwo को बनाया होगा उन्होंने ही Mega Stone उसका बनाया होगा यानि कि Mr. Foozie ने ही उसका Mega Stone बनाया तो फिर दो Q एक भी तो हो जाकते हैं तो इसका सही रीजन है कि Mewtwo के दो टाइप को सो करने के लिए Mewtwo X दिखाता है Mewtwo के Fighting Side को और Mewtwo Y दिखाता है Mewtwo के Physics Side को ये तो पता चल गया कि Mewtwo का स्टोन Artificial है अब बात करते है चाइज अट्टी इसका भी दो फोर्म है X और Y जो Mewtwo के स्टोन बन रहा था उससे पहले उसको एक टिस्ट इस्पेरिमेंट की आगे जैसे कि हमारे रियल वर्ल में भी होता है वो पकमन कोई और नहीं बल्कि सबका पसंदीदा मेगा चारिजाड एक्स है तो हां मेगा चारिजाड एकस है जिसका स्टोन इस्पेरिमेंट से ब मेगा चारिजाड एकस का स्टोन मिलता है जिसे मिस्टर फूजी ही देते हैं और जिन्होंने उसे बनाया था और म्यूटू से लड़ते समय उसका चारिजाड मेगा बन जाता है तो अब आप लोगों को पता चल गया है कि म्यूटू और चारिजाड के दो मेगा एविलूश इच्छे लगी तो आप डिस्लाइब भी कर सकते हैं अगरे रोज ऐसी फैन थियोडी जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्स्क्राइब कर देजिए और बेल आइकन को प्रेस कर देजिए मैं मिलता हूँ अपने अगले वीडियो में तब तक लिए टेक केयर बाबाबाब इच्छे कर देजिए मैं